अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी ये जो प्रैंक वाला इसने वीडियो बनाई थी, इसके ऊपर मेरी को एक दो बहनों ने बोला कि आपने रिएक्शन क्यों नहीं दिया, तो मैंने सोची क्यों ना इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात कर ली जाए। जिस तरह से ये बच्चे को शुरू में, वीडियो के शुरू में ना बच्चा सोफे पे था और कौसर दरवाजे के पास थी, ये ऊपर से उतर के आई और इसने दिखाई कि बच्चा सोफे पे अकेले पड़ा है। और उस चीज़ को लेके बिना कमेंट वालों ने इसको खूब धोया है कि बच्चे के ऊपर थोड़ा सी ध्यान रखना चाहिए। सच में ये लोग इतने ज़्यादा बेफिक्र कैसे इतने छोटे बच्चे को लेके, क्योंकि घर में चिपलक वगैरह भी रहती है, कॉकरोच वगैरह कभी आ गए या कोई चीज़ बच्चे के ऊपर गिर गई, काट ली, इस तरह से बच्चे को छोड़ देना, फिर दूसरा सोफे पे रख के छोड़ दिए, कोई भरोसा नहीं है बच्चा कब पलटी मार ले, कब बच्चा सरक जाए और नीचे आके गिर जाए, अल्लाह ना करे कुछ कम ज़्यादा हो जाए। और फिर बाद में गोंचू के हाथ में देते हुए बोल रही है ज़रा बच्चे को लेना तो सीखो, ज़रा देखो तो सही बच्चे कैसे बड़े होते हैं। तो पिटारा पहले तू तो सीख ले कि बच्चे कैसे बड़े होते हैं। तेरे तीन तो तूने बड़े की नहीं, वो तो घोंचू ने बड़े किया है और तू उसको सिखा रही है कि बच्चे बड़े करना सीखो, थोड़ी सी शर्म कर ले। जो तेरे तीन बच्चे हैं ना, जो घोंचू ने अपना नाम दे के उनको बड़ा किया है ना, तो वो घोंचू ने बड़ा किया है। बाकी तूने है ना बच्चों का ना ख्याल रखी है, ना ही तो बच्चों को संभाली है, ना ही तूने बच्चों को बड़ा की है। और वो आज भी दिखता है कि बच्चे तेरे किस तरह की हालत में रहते हैं। अगर के अनीता या हलीमा उन लोगों को नहला धुला दे, बाल बना दे, या तो ट्यूशन टीचर उनके बाल बना दे तो बाल बन जाते हैं, वरना बच्चों की हालत देख के तरस आता है। तो पहले तू खुद सीख ले, बाद में दूसरों को ये लेक्चर देना, गोंचू को बाद में लेक्चर देना। बाकी रही बात के वो कौसर के बच्चे को लेता नहीं है, तो वो तो तू खुद नहीं लेने देती है ना, तो खुद लेने देंगी तो वो बच्चे को लेगा ना। तू तो खुद इतनी जलकुकड़ी है कि बच्चे को उससे दूर रखती है। फिर यहाँ से यही साबित होता है कि बच्चा उसका है नहीं, तभी तो उसको प्यार नहीं आता ना उस बच्चे के ऊपर। किस तरह से वो तीनों को लाड़ करता है, प्यार करता है, मार भी खा लेता है उनकी, लेकिन इस बच्चे के लिए मैंने नहीं देखी कि उसके दिल में जरा भी मोहब्बत होगी। बाकी बेवकूफ़ कितना अच्छा बनाती है ना, रमज़ान के साथ में जा रही है वो डराने वाली चीज़ें लेने के लिए और बोल रही है कि मैंने गोंचू को बोली गाड़ी आगे लेके वहाँ पे चुपचाप से खड़े रहो, और फिर बोलती है कि गोंचू मुझे ये नहीं लेने देता, गोंचू मेरी बात नहीं सुनता, गोंचू मेरे कहने में नहीं है। अरे भाई वो तो तेरे इतने कहने में है कि तूने उसको बोली गाड़ी आगे लेके खड़े रहो और वो जाके चुपचाप खड़ा था वहाँ पे। और कितना तेरे को गुलाम चाहिए।
इनको बराबर गुलाम मिले हुए हैं, फिर भी रोते रहते हैं कि हमारे हस्बैंड हमारे गुलाम नहीं है। और रमज़ान के साथ में जा रही है। अच्छा, वहाँ पे कौसर भी थी, ठीक है, ऐसे तो कौसर बच्चे को अकेला छोड़ के घर का काम करती रहती है, तो क्या दो मिनट कौसर बच्चे को गाड़ी में लिटा के, जो कि रमज़ान था, गोचू था, जो संभाल सकते थे, ये रम-, कौसर के साथ में भी जा सकती थी, लेकिन नहीं, इसको रमज़ान की कंपनी ना बहुत अच्छी लगती है, इसके लिए ना ये रमज़ान के साथ में घूमती है। फिर कोई कंट्रोवर्सी निकल के आएंगी, कोई गंद निकल के आएगा ना, तो बोल देंगे नहीं नहीं रमज़ान झूठा था, उसने ना पैसे मांगे थे, उसने ब्लैकमेल किया था, उसने झूठ बोला था, उसने झूठे इल्ज़ाम लगाया, ये सब बोल के ना इसके फिर से गुनाहों पे पर्दा डालेंगे, जो कि ये है औरत वैसी। बाकी मुझे एक बात नहीं समझ आती है कि इस बात के ऊपर कोई क्यों नहीं बात करता कि ये जब गंदे कपड़े पहने रहती है तो इसको अबाया याद आता है, वरना इसको भूत बनना होता है तो घटिया काम के लिए अबाया याद आता है, वरना ये अबाया को पूछती भी नहीं है, पहनती भी नहीं है। ऐसा लग रहा है कि जैसे अपनी इज्जत के साथ साथ इसने अबाया भी बेच दी है। तो इस चीज़ के ऊपर, इसके ऊपर कोई क्यों नहीं आवाज़ उठाता है कि तू अबाया की जो इतनी बेइज्जती कर रही है, इतनी ज़्यादा तू उसकी जिल्लत कर रही है, तो ये करना क्यों नहीं छोड़ती। घड़ी में इसका दुपट्टा सर पे आ जाता है, घड़ी में नीचे उतर जाता है, तो थोड़ी सी इसको शर्म करनी चाहिए। बाकी पिटारा रात को तीन बजे किचन में जाके फिर वहाँ पे जो भी उसने बोली है कि मैं सो के उठ गई हूँ और मेरे हस्बैंड को सुलाते सुलाते मेरी आंख लग गई थी, हस्बैंड नहीं सो रहे थे, वो अभी सोए हैं, तो अभी मैं जा रही हूँ प्रैंक करने। तो आप लोग पिटारा का मुंह देख लेना, जबकि इसके मुंह से सूजन ही तीन चार घंटे के बाद में उतरती है, तो इसके मुंह पे बिल्कुल भी सूजन नहीं थी, ये कोई सो के नहीं उठी थी, ये झूठ बोल रही थी वहाँ पे। दूसरी बात के गोंचू को ये सुलाएंगी, जबकि इसका हमेशा से ही डायलॉग रहता है कि गोंचू बहुत जल्दी सो जाता है, बैंड बाजा बजाओ, शोर करो, गर्मी रहे कुछ भी रहे, लेकिन गोंचू टाइम पे सो जाता है, जल्दी सो जाता है। और हमेशा हमने देखे भी है कि गोंचू है ना मुर्गा है, मुर्गे से पहले वो उठ भी जाता है, इसके लिए वो हमेशा जल्दी सोता है। और इस वीडियो में ये बता रही है कि गोंचू सो ही नहीं रहा था, इसके लिए ये तीन बजे तक के जग रही है। जबकि मैं हमेशा बोलती हूँ आप लोगों को कि ये पिटारा, इसके बच्चे, ये सब जने पूरी रात जगते हैं, फिर सुबह में जाके इन लोग सोते हैं। जैसे कि ये जो, अ, बच्चे के नामकरण का और पता नहीं हाँ बच्चे का फेस रिवील का जो वीडियो बनाई थी वो भी देख लो, सुबह छः बजे वो वीडियो कंप्लीट हुआ था, है ना। ये सारी चीज़ों से आप लोगों को पता चल रहा होगा, लेकिन यहाँ पे ना ये बहाना कर रही है, झूठ बोल रही है कि आज हम लोग खाली प्रैंक के लिए जगे। नहीं पिटारा, तू प्रैंक के लिए नहीं जगी है, ये तुम लोगों की रूटीन है, पूरी रात जगना और पूरा दिन सोना, ये तुम लोगों के घर की रूटीन है, बच्चों की भी और तेरी भी। सिर्फ गोचू है जो रोज जल्दी सो जाता है और मुर्गे की तरह रोज जल्दी उठ भी जाता है, तो यहाँ पे तू झूठ बोल रही थी।
बाकी पिटारा ने एक हाथ का ग्लव्स भी दिखाई कि ये भी मैं पहनूंगी, एक ही मिला है तो ये पहन लेती हूँ। तो आप लोग ये बताओ कि तीन साल में कभी भी आप लोगों ने पिटारा को ये ग्लव्स पहनते हुए देखे, खरीदते हुए देखे? तो ये ग्लव्स किसका है, ये क्यों इसके पास में था, अब पता चला। जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ ना कि ये होटल वगैरह में जाती है ना तो ये पूरा अपने आप को कवर करके जाती है ताकि सीसीटीवी में ना आ जाए, इसके लिए ये ग्लॉस इसके इसके पास था, वरना के ये औरत इतने पर्दे वाली तो है नहीं ना, कभी इसने पहन के दिखाई ना इसने पहनी है। तो ये ग्लॉस इसके पास में क्या कर रहा था, ये खुद अपनी पोल पट्टियाँ खोलती है और फिर इसके ऊपर जब हम बात करते हैं ना तो लोगों को बड़ी मिर्ची लग जाती है कि क्यों बात की है। तो हमारे बात करने का रीज़न है ना पिटारा खुद है, इससे पूछो ये ग्लॉस काय के लिए है तेरे पास, क्यों आया, कैसे आया। अब काम में नहीं आता है क्योंकि अब इसने एक अलग से ना बेडरूम रख ली है जिसको कोई नहीं यूज़ करता है, तो उसको ये होटल की तरह यूज़ कर रही है। बाकी ये होटलों में जाने के लिए ना ये अबाया, ये ग्लॉस वगैरह ना, हैंड ग्लॉस, ये सब है ना होटलों के लिए था इसकी, जो कि सभी को पता है। बस पर्दा डाल दो, पर्दा डाल दो करके चुप करके बैठते और पीठ पीछे सबको सब कुछ पता है और सब बातें भी करते। बाकी जो पिटारा बोल रही थी ना कि सुबह के तीन बज रहे हैं, रात के तीन बजे हम लोग ये प्रैंक कर रहे हैं, तो रात के तीन नहीं सुबह के पाँच साढ़े पाँच बज रहे होंगे वो टाइम पे ये प्रैंक कर रही है। जो टाइम पे देखो आप लोग, हलीमा भी सो के उठ के आ गई है, कौसर भी उठ के आ गई है, तो वो लोग कैसे उठ के आ गए, क्योंकि उनको आदत है ना सुबह जल्दी उठने की। तो पाँच साढ़े पाँच बजे के टाइम पे इसने ये प्रैंक की है। सोचो कि ये औरत सुबह में सा पाँच छः सात बजे तक के जगती है, उसके बाद में जाके ये सोती है, और वही आदत बच्चों को भी। तो ये रात के तीन बजे नहीं सुबह के छः बजे प्रैंक हुआ था और इसका प्रूफ भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। बाकी पिटारा बाकी पिटारा को तमीज़ कितनी अच्छी डाली है इसकी माँ ने, बल्कि पूरे ख़ानदान को ही आदत है। जाग गया, एक ठंडे रिएक्शन दिया, कैसी तू तड़ाक से लोग अपने अपने हस्बैंडों से बातें करते हैं ना, इतनी गंदी लगती है ना, ऐसा लगता है इसके मुंह पे ना इसके हस्बैंड को एक चपेट रख के देना चाहिए। लेकिन घटिया औरतें हैं और आदमी भी उसी तरह के लल्लू पंजू है, जो खुद तो आप जनाब से बात करते हैं और बीवियां तू तड़ाक से बात करती है। बाकी कहीं से भी नहीं लग रहा था कि गोंचू डर गया और एक मिनट के लिए पता नहीं कितनी अजीब सी आवाज़ निकाला था उसने। फिर ये जाके उसके सीने पे गिर रही है, चिपक रही है। इससे ये क्या साबित करना चाहती थी कि तू उसके साथ में उस तरह के रिलेशन में है, लेकिन एजाज को नहीं बताती है, एजाज से छुपाती है कि मैं गोंचू के साथ में वैसा रिलेशन रखती हूँ। और वो गोंचू जब तू डराने के लिए गई थी ना पिटारा, तो गोंचू जिस तरह से तेरे को पकड़ने जा रहा था उससे समझ में आ रहा था। खैर वो बात को रहने देते हैं। बाकी जिस तरह से ये बार बार दिखाती है कि गोचू इसके रूम में, इसके बच्चों के रूम में, इन लोगों के रूम में सोया हुआ है, तो कौसर के बच्चे के साथ में, कौसर के साथ में नहीं सोता गोचू। मतलब एक घर में रह के जब वो कौसर के साथ में नहीं सोता है तो सोचो क्या दूसरे घर पे वो सोने जाता होगा। कौसर कौन से रूम में सो रही है, कौसर किसके साथ सो रही है, कौसर के साथ में कौन सो रहा है, ये भी बता देती पिटारा। हर चीज़ में ये बेनिफिट ले रही है, पैसा भी इसको मिल रहा है, हस्बैंड भी इसका, गालियाँ भी हस्बैंड और कौसर खा रहे हैं, अय्याशियाँ ये कर रही है, फिर भी इसको मजलूम और इसको बेचारी बताया जाता है। एक घर में रह के जब वो कौसर के पास में नहीं सोता है तो आप लोगों को लगता है कि वहाँ जाता होगा, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगता है। या तो फिर कौसर को उसके हस्बैंड के साथ में कोई ऐसा रूम दिएंगी जहाँ पे ये कैमरा लेके बिल्कुल भी नहीं घुस रही है। तो ये जब रमज़ान इन लोगों को जला डराने के लिए गई है तो पीछे आप लोग आसमान देख सकते हो, अच्छा खासा उजाला है। मुझे लगता है सुबह के साढ़े छः या सात तो बज रहे होंगे, इतना उजाला वो टाइम पे ही होता है। छः बजे के बाद ही इतना उजाला होता है, मतलब साढ़े छः सात बजे के बीच में इतना उजाला होता है। तो फिर यहाँ से इसकी ये झूठ तो पकड़ा गया कि ये सुबह रात के तीन बजे ये प्रैंक कर रही थी, ये झूठ तो यहीं से पकड़ा गया। बाकी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर लोगों ने बातें भी की कि उन लोग छत पे सोए हुए हैं, जबकि ये खुद ही बताती है कभी भी बारिश होती है वहाँ पे, तो फिर ये लोग छत पे कैसे सोए हुए थे। रमज़ान उसकी पूरी फैमिली को लेके छत पे सोया हुआ था। मतलब कि ये जिस तरह से बोलती है कि ये लोग तो मेरे रिश्तेदार है, जब इसने चोरी का इल्ज़ाम लगाई थी तो ये बोल रही थी ना कि ये तो मेरी बहन की तरह है, मैं तो इसकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, बहुत इज्जत देती हूँ, हम लोगों ने इसे कभी नौकर समझा ही नहीं। तो फिर तू यहाँ पे सो जाती पिटारा, तुम लोग का एसी वाला रूम इसको दे देती, तब हमें लगता कि हाँ तू इनको नौकर नहीं समझती है, तू तो नौकरों से भी ज़्यादा बदतर ज़िंदगी में इनको रखी है, तो बहुत ज़्यादा गिरी हुई हरकतें तूने ना ये करके दिखाई है। और छत पे सो रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, छत खुली है, कीड़े मकोड़े आ जाए, बारिश हो जाए, कुछ हो जाए, मतलब कोई भी चीज़ का लिहाज नहीं है। ये हमेशा बोलती है इसके बच्चे ऊपर है, इसके बच्चे ऊपर है, मतलब छत पे रह रहे हैं इसके बच्चे। इतनी गर्मी होती है, ऊपर वाला जो रूम है जहाँ पे ये घोंचू को सर्वेंट रूम देने वाली थी, उसके अंदर इसके बच्चे दिन रात पड़े रहते, छत पे पड़े रहते। अब वो रूम का इसने इसके लिए नहीं वीडियो बनाई होंगी क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे पसारे पड़े हैं जो इसने खरीदते गई खरीदते गई, लेकिन उन चीज़ों को इसने यूज़ नहीं की। वो सब चीज़ें कैमरे में ना आ जाए इसके लिए इसने बाहर का प्रैंक बनाई कि लोग छत पे सो रहे हैं। मतलब ये छत का बनाई तो भी इसको गालियाँ पड़ी, अगर रूम में ये बनाती ना तो भी इसको गालियाँ पड़ती। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ये छत पे है ना इसने जानबूझ के सुलाई थी ताकि वो रूम के पसारे ना नजर आए, लोगों को ये ना पता चल जाए कि कितने गलीच रूम में इसने उन दोनों को रखी है उनके बच्चों के साथ में। और वो चीज़ें लोगों को दिखेंगी कि इसने ट्रेडमिल ली थी और पता नहीं क्या क्या ली थी, सब वहाँ पे लाइन से पड़ा हुआ है। तो लोग इसके ऊपर इसको बातें सुनाएंगे कि तू इतना सब खरीदती है, वापरती नहीं है, क्या भंगार जमा करके रखी है। तो मुझे तो लग रहा है सारा प्री प्लान्ड हुआ था रमज़ान के साथ में। हाँ, अनीता को हो सकता है, हो नहीं सकता है बल्कि अनीता को नहीं मालूम था। हाँ, रमज़ान को मुझे लगता है ये सारा कुछ मालूम था कि ये जाएंगी और प्रैंक करेंगी उसके साथ में, उसको छुएंगी, उसको मजा देंगी। लानत है पिटारा तेरे ऊपर। बाकी इसके कमेंट वालों ने तो इसको बहुत अच्छे से धोए है, बहुत ज़्यादा इसकी दुर्दशा की है कि तेरे को शर्म आनी चाहिए, जब देखो जब तू प्रैंक के नाम पे ये गंदगी करते रहती है, तू तेरी सीधी सी ब्लॉगिंग नहीं कर सकती है, हमें वो देखना है, तू ये क्या है दिन तमाशे करती है। खैर लेकिन है ना ये सब बोल के फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि जो औरत पूरा दिन सोते रहती है, पूरी रात जगती है, वो क्या ही ब्लॉगिंग करेंगी। सुबह से उठेंगी, शाम तक काम करेंगी, तो वो सबको वीडियो बना के ब्लॉगिंग में लेंगी ना। ये तो कुछ काम ही नहीं करती है, तो फिर किस चीज़ की ब्लॉगिंग। तो ब्लॉगिंग की तो आप लोग उम्मीद ही छोड़ दो। बाकी ये बात कुछ दिनों से चल रही है, कुछ एक आध महीने से लोगों को ये पता चला है कि अनीता pregnant है। तो आप लोग खुद बताओ कि जिस तरह का इसने प्रैंक की है, अनीता की जो चीखें निकली है, तो pregnant लेडीज़ के साथ में इस तरह से गंदी हरकत करना आप लोगों को लगता है कि ये सही था? अपने डॉलर छापने के लिए, अपने पैसे छापने के लिए ये औरत किसी की जान ले लेंगी, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बाद में ये बोल भी रही थी मेरे साथ में ऐसा कोई प्रैंक मत करना, मैं तो बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी, मैं तो मर जाऊंगी। तो दूसरे का नहीं सोची पिटारा तू कि किसी को अटैक आ जाएगा या उसके बच्चे को कुछ हो जाएगा, दहशती के मारे उसका मिसकैरेज हो गया, कुछ हो गया, तूने उसका नहीं सोची। तेरे पैसे का बहुत सोचती है, तेरी जान का तू बहुत सोचती है, दूसरे की जान का नहीं सोची तूने कि ऐसा कुछ उसके साथ में अनीता के साथ हो गया या रमज़ान के साथ हो गया। वैसे तो मुझे लग रहा है कि रमज़ान शामिल था इस प्रैंक में कि उसके साथ प्रैंक होगा, लेकिन अनीता को नहीं पता था ना। लेकिन यहाँ पे अगर इस चीज़ इसके वीडियो को फॉलो करते हुए अगर हम ये समझ के चले कि उसको भी नहीं पता था, गोंचू को भी नहीं पता था, तो हो सकता है किसी को अटैक आ जाता, किसी की जान चली जाती। फिर ये बोल देती कोई भी बहाना करके खुद को बचा लेती है। ये बिल्कुल भी ये नहीं बोलती कि हाँ मेरी गलती है, जैसे ये हमेशा आके अकड़ के बात करती है।
हमेशा आके ये दूसरों पे ब्लेम डाल देती है कि मेरी तो गलती नहीं थी, उसकी गलती थी, उसने किया वो गलत। तो इसी तरह से ये किसी की जान ले लेंगी और सामने वाले को गलत भी ठहरा देंगी। तो पिटारा थोड़ा सी ना डूब के तू मर क्यों नहीं जाती। बाकी इसके वीडियो की जान आजकल बने हुए हैं अनीता, रमज़ान और कौसर और कौसर का बच्चा। तो ये अनीता लोग के लिए एक रूम नहीं दे सकती थी, या अनीता इन लोगों को ये चार पाई वगैरह लेके नहीं दे सकती थी। ऐसे तो ये बोलती है कि मेरे फैमिली मेम्बर है, वो जो बेवड़ा आया था इसका भाई बोल रहा था ये हमारा भाई है, इसीलिए हम लोग ने ना भरोसे के बंदे को रखे। जब तुम्हारा भाई है तो थोड़ी सी सुख सुविधा उनके लिए भी अगर पिटारा कर देंगी तो क्या मर जाएंगी। बोल रही है तीन तीन एसी चल रही है, कहाँ चल रही है भाई? हमें तो लगा पता नहीं नीचे की एसी चालू करके अनीता इन लोग सब जने नीचे सोते होंगे, लेकिन अब पता चल रहा है कि उसके बच्चे और वो ऊपर गर्मी में सड़ रहे हैं। जबकि ये बात भी सबको पता है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, बहुत ज़्यादा। तो इतनी गर्मी में छत पे लोग रह रहे हैं, छत वाला रूम, जबकि सबको पता है कि छत वाला रूम कितना ज़्यादा गर्म होता है, वो रूम में ये लोग रह रहे हैं। और ये बोलती है ये मेरे फैमिली मेंबर है। डूब के मर जाना चाहिए पिटारा तुझे। जिस तरह से ये गंदे गंदे प्रैंक कर रही है ना, इंशाअल्लाह अल्लाह करे इसके साथ में रियल लाइफ में ऐसा प्रैंक हो ना कि ये सदमे में चले जाए, कोमा में चले जाए, तब इसको समझ में आएगा कि इसने दूसरों को यूज़ करके किस तरह से डॉलर छापी है और पैसे छापी है। लानत पिटारा। वो अनीता के बच्चों को देख के इतना तरस आता है। वो दिन भी इसने इतने सारे खिलौने लेके आई, उसमें से एक बॉल उठा के उसको दे रही है, बोल रही है तुम लोग खेलो। देख के इतना तरस आया, मगर क्या कर सकते हैं। यही बात है ना कि ऐसे अमीर है ना, गरीबों की गरीबी खरीदते हैं और खुद लोग डॉलर कमाते हैं और उनको रुसवा करते हैं, उनको रुलाते हैं, उनकी हाय बद्दुआ लेते हैं और उनके नाम पे डॉलर कमाते हैं। भरेंगे भी सही, देख लेना आप लोग, ये सूद समेत भरेंगे भी लोग। खैर चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।